Sushil Kumar हत्या का आरोप है एक दूसरे पहलवान की Sushil Kumar पर।
धर दबोचा हत्या के मामले में दोनों लगातार फरार चल रहे थे, जिसके बाद Delhi Police ने Sushil Kumar के ऊपर एक लाख रुपए का इनाम रखा था और उसके साथ ही Ajay के ऊपर पचास हजार रुपए का इनाम रखा था। एंटिसिपेटरी बेल भी कोर्ट से Sushil Kumar की रिजेक्ट हो चुकी थी। चार मई की रात को दिल्ली के Chhatrasal Stadium के अंदर झगड़ा हुआ था पहलवानों के दो गुटों के बीच में, जिसमें सागर धनखड़ नाम के पहलवान की मौत हो गई थी। अस्पताल में जब उसे लेकर जाया गया, डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया था। जांच में यह बात सामने आई थी कि प्रॉपर्टी विवाद को लेकर पहलवानों के दो गुटों के बीच में Chhatrasal Stadium के अंदर झगड़ा हुआ था और झगड़े के बाद ही पिटाई के चलते सागर धनखड़ की मौत हो गई थी। शुरुआती जांच के बाद पुलिस को एक वीडियो भी बरामद हुआ था, जिसकी फॉरेंसिक जांच कराई गई। फॉरेंसिक जांच से साफ था कि वीडियो बिल्कुल सही है और इस वीडियो के अंदर Sushil Kumar पिटाई करता हुआ भी नजर आ रहा था, जिसके बाद से ही पुलिस Sushil Kumar और उसके साथी Ajay की तलाश कर रही थी। दिल्ली, हरियाणा, उत्तराखंड, पंजाब करीब दो दर्जन से ज्यादा टीमें लगातार पिछले 20 दिनों से डेरा डाले हुई थी, अलग-अलग लोकेशन पे छापेमारी कर रही थी। बेहद प्रोफेशनल तरीके से Sushil Kumar भागने की कोशिश कर रहा था, लगातार सिम बदल रहा था, मोबाइल बदल रहा था और पुलिस को चकमा देने की कोशिश कर रहा था। यहां तक कि एक बार उसने अपना सिम अपने एक साथी को दिया, जो उसे दिल्ली में लाकर उसने ऑन किया। कहीं ना कहीं पुलिस को भटकाने की कोशिश थी, लेकिन पुलिस को कामयाबी मिली। सुबह करीब साढ़े नौ बजे के आसपास मुंडका मेट्रो स्टेशन के पास से Delhi Police की Special Cell ने Sushil Kumar को उस वक्त दबोच लिया जब वो एक गाड़ी से उतरकर स्कूटी पर सवार हुआ और स्कूटी पर बैठकर आगे रोहतक की तरफ जाने की फिराक में था, जिसके बाद Special Cell ने उसे गिरफ्तार कर लिया। एक बड़ी कामयाबी Delhi Police की, क्योंकि कहीं ना कहीं सवाल खड़े हो रहे थे प्रोफेशनल Delhi Police के ऊपर कि आखिरकार कैसे चकमा देने में लगातार Sushil कामयाब हो रहा है। और अब Delhi Police की Special Cell Sushil Kumar और उसके साथी Ajay को हत्या के इस मामले में अदालत में पेश करेगी। उसके बाद उसकी रिमांड लेकर पूछताछ की जाएगी कि आखिरकार कहां वो इतने दिनों से छुपा हुआ था, किस किस शहर गया, वो कौन-कौन लोग थे जो उसकी मदद कर रहे थे, कौन लोग थे जो इसका साथ दे रहे थे और चार मई की देर रात को क्या पूरा घटनाक्रम हुआ, किस तरीके से झगड़ा हुआ, कौन-कौन लोग वहां पर शामिल थे। क्योंकि जांच में यह बात भी सामने आई है कि जिस समय पहलवानों के दो गुटों में झगड़ा हुआ, Chhatrasal Stadium के अंदर और गेट के बाहर ही करीब चालीस लोग मौजूद थे, यानी बड़ी संख्या में जो पहलवान वहां पर थे। इतना ही नहीं, जो लॉरेंस बिश्नोई गैंग है और साथ ही जो काला झाकड़ गैंग है, उनके भी वहां पर मौजूद होने के जो सबूत है वो पुलिस को मिले। तो कहीं ना कहीं एक बड़ा गिरोह Chhatrasal Stadium के अंदर मौजूद था। इसीलिए मामला और भी ज्यादा बेहद गंभीर हो जाता है कि किस तरीके से Sushil के तार इन गैंगस्टर से थे। ऐसे कई सवाल है जो पुलिस के सामने, और अब पुलिस रिमांड में लेकर Sushil और उसके साथी से पूछताछ करेगी। कैमरामैन जितेंद्र के साथ वरुण जैन, ABP NEWS, Delhi.
तो बहुत बचने की कोशिश की Sushil Kumar ने, लेकिन आखिरकार बच नहीं सका। पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है पहलवान Sushil Kumar को।
ABP NEWS आपको रखे आगे।